अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद इमरान और आप देख रहे हैं youtube channel Talimi Dunya। नाज़रीन, आज का मेरा मौजू है Urdu padhna kaise sikhen और मेरा वीडियो का पार्ट नंबर सौ है, हंड्रेड मेरा हो चुका है उर्दू पढ़ने के ऊपर वीडियो। तो वीडियो शुरू करने से पहले छोटी सी गुजारिश ये है कि अगर आप लोग मेरे चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe करके बेल को ज़रूर दबा दें और मेरा दूसरा जो चैनल है उजानी टीवी के नाम से, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उसको भी जाके subscribe कर लें और वीडियो को ज़रूर देखें उस चैनल के ऊपर। तो चलिए शुरू करते हैं, आपको उर्दू पढ़ना सिखाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये urdu ki Tisri kitaab है। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यहाँ देखें आप, यहाँ देखें साद है, साद का मतलब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी वफ़ात तक मदीने ही में रहे और अपने पाक मज़हब इस्लाम को फैलाते रहे। यह बात अरब के बुत परस्त ईसाइयों और यहूदियों को बहुत नागवार गुज़री। वह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमेशा जंग करते रहे, ख़ास कर मक्के वाले तो बराबर आपसे लड़ते रहे, मगर आखिरकार हज़रत ने मक्का को फ़तह कर लिया और वहाँ के सब लोग मुसलमान हो गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे बहुत अच्छा सलूक किया। ऊपर कर लेते हैं। उसके बाद अरब के और कबीले भी आहिस्ता आहिस्ता इस्लाम लाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ही सारे अरब में आपका सच्चा और पक, सच्चा और पाक मज़हब इस्लाम बहुत अच्छी तरह फैल गया और आपने तिरसठ बरस की उम्र में सन हिजरी, यहाँ देखें यहाँ हा है, इसका मतलब होता है हिजरी। हिजरी जो होता है, जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके एक मुल्क से दूसरा मुल्क गए, वहाँ से हिजरी आ रहा है। और अभी जो चल रहा है दो हज़ार इक्कीस जो चल रहा है, ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने से आ रहा है, इसको हम बोलते हैं ईस्वी। तो ये हिजरी ग्यारह हिजरी में वफ़ात पाई और मदीने ही में आपका मज़ार मज़ार मुक़द्दस बना। मक्का में जो कुछ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गुज़रा वह तुम सब सुन चुके। मदीने के मुफ़स्सिल हालात अगली किताब में लिखे गए हैं, लिखे जाएंगे। और ऊपर करते हैं, लड़कों तुमने हज़रत रसूल खुदा के मक्के के सारे हालात सुने, इनसे तुम्हें अपने मज़हब की बहुत सी बातें मालूम हो गई होंगी। कुछ इनमें से तुम्हारे याद दिलाने को यहाँ फिर लिखी जाती हैं, खूब गौर से पढ़ो और उन पर अमल करो। नंबर एक, नंबर एक, हज़रत रसूल खुदा ने, यहाँ पे देखें लाम के नीचे ज़ेर है तो उसको बोलना है रसूल, छोटा सा यहाँ पे देखें, हज़रत रसूल खुदा के ज़माने में अरब के लोगों की अखलाक़ी हालात अच्छी नहीं थी, वह शिरक और, और बुत परस्ती करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको समझाया कि खुदाए ताला एक है, उसका कोई शरीक नहीं, उसे शरीक के माना उसके बराबर कोई नहीं।
उसी ने सबको पैदा किया। उस इधर हम कर लेते हैं, किताब थोड़ा टेढ़ा हो गया, पीछे लिखा हुआ था उस, यहाँ के, उसके सिवा कोई इस लायक नहीं कि हम उसकी बंदगी करें, मतलब उसको हम पूजें, उसे अपनी मुरादें मांगें, मतलब खुदा के सिवा कोई ऐसा और चीज़ नहीं है, जो कोई और खुदा नहीं है जो हम उनसे मांग सकते हैं। वही एक अकेला खुदा सब जगह हाजिर व नाजिर है, सब जगह हाजिर है, नाजिर है, हाजिर व नाजिर माना सब जगह मौजूद है। वह सब की ज़रूरतों को जानता है, सब की मुरादें बर लाता है, हर एक चीज़ की पूरी निगहबानी करता है। उसके सिवा कोई भी उस लायक नहीं कि उसे पूजें या उसे अपना खुदा समझें। ठीक है। नंबर दो, हज़रत रसूल खुदा बचपन ही से ऐसे राह, देखें यहाँ पे हज़रत रसूल खुदा, खुदा के माने आप वो मत समझ जाना कि अल्लाह ताला बचपन से ही नहीं, यहाँ पे रसूल का जिक्र आ रहा है। हज़रत रसूल खुदा बचपन ही से ऐसे रास्त बाज और अमानतदार थे कि लोगों में अल अमीन के नाम से मशहूर थे। अमीन के माना इंसाफ करने वाला, जिसको हम लोग अमीन बोलते हैं, घर वगैरह नापने वाले को बोलते हैं, इंसाफ करने वाला, अमीन के नाम से मशहूर थे। ज़रा बैकग्राउंड के अंदर जानवर की आवाज़ आ रही होगी, माजरत चाहता हूँ। क्या करें, रोड के बगल में ही घर है, जानवर लोग बकरी वगैरह सब पालते हैं गांव के लोग सब, मैं भी पालता हूँ। हर एक आदमी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुश खल्क़ी खुश खल्क़ी और नेक आदत से खुश था। जिस ज़माने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगंबर हुए, लोगों के झूठे माबूदों की बुराइयां बयान की तो सब लोग आपके दुश्मन बन गए। उस ज़माने में भी सब लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नेक खसलतों के मद्दाह थे। मद्दाह में ना फ़ैन। और जब कभी कोई नावाकिफ़ आपका हाल उन अन पूछता तो आपकी तारीफ़ करते। मतलब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में किसी ने भी किसी से भी पूछता तो सब लोग उनकी तारीफ़ ही करते हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, चाहे मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम, सब लोग तारीफ़ करते। बस हर एक मुसलमान का ख्वाह वह छोटा हो ख्वाह बड़ा, ख्वाह औरत हो या मर्द, यह फ़र्ज़ है कि वह अपने सच्चे रसूल की पैरवी करें और ऐसा नेक बन जाए कि खुदा और रसूल उससे राज़ी हों और दोस्त तो दोस्त दुश्मन भी उसकी तारीफ़ करें, उसको अच्छा जानें और उसकी इज़्ज़त करें। तो नाज़रीन, आज के मेरा सबक इतना ही रहेगा। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आने पर वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें।
और मेरा Telegram जो चैनल है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप लोग उसको भी जाके ज्वाइनिंग कर लें और अपनी वेबसाइट पे ज़रूर ज़रूर जाएं जो कि W W dot Talimidunya dot com के नाम से है। उस वेबसाइट पे मैं Urdu आर्टिकल में डाल रहा हूँ, Urdu जीके जो होता है, Urdu इस्लामिक जनरल नॉलेज होता है, वो सारा चीज़ मैं वहाँ पे Urdu आर्टिकल में मैं डाल रहा हूँ। आप लोग जाके उसको भी जाके फॉलो करें। कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हर चीज़ का आपको लिंक मिल जाएगा। मेरा फेसबुक पेज, मेरा इंस्टाग्राम, मेरा ट्विटर अकाउंट, सारा चीज़ आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जा मिल जाएगा। आप लोग जाके ज़रूर वहाँ पे जाके फॉलो करें। और सबसे अहम और गुजारिश ये है कि मेरा जो दूसरा चैनल है उजानी टीवी के नाम से, उसको ज़रूर subscribe करें और मेरा इंस्टाग्राम है, आप लोग उसको भी जाके फॉलो करें। मिलता है अगली वीडियो में, खुदा हाफिज़।